हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो गाइस अभी जो लेटेस्ट वाला PREMIUM CRATE आया था तो उस टाइम पर हम ज़्यादा PREMIUM CRATE इकट्ठे नहीं कर पाए थे, बिकॉज गाइस अभी जो PREMIUM CRATE आते हैं वो सिर्फ पंद्रह दिन में ही चेंज हो जाते हैं, तो ऐसे में हम PREMIUM CRATE को इकट्ठे नहीं कर पाते। लेकिन गाइस चिंता की कोई बात नहीं, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत सारे PREMIUM CRATE कूपन बिल्कुल फ्री में दिलाने वाला हूँ। सो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत सारे ऐसे hidden achievement बताने वाला हूँ जिन्हें कंप्लीट करके आप ओल्ड वाले PREMIUM CRATE कूपन ले सकते हो, जिन्हें एक्सचेंज करने के बाद आपको नए वाले दो PREMIUM CRATE कूपन मिल जाएंगे। और सारे के सारे hidden achievement आप लेटेस्ट अपडेट में अभी जो चल रहा है उसके अंदर कैसे कंप्लीट कर सकते हो वो भी मैं आज की इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। सो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, लाइक नहीं रुकने चाहिए। चलो आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस बात करते हैं फर्स्ट hidden achievement की, और ये अब तक का सबसे ज्यादा ईजी अचीवमेंट है। इसको कंप्लीट करने के लिए आपको अनरैंक मैच लगाना है, उसके बाद आपको ऑटो मैचिंग ऑफ करके स्क्वाड में सिलेक्ट करना है, इसके बाद आपको लिविक लगाना है और मैच को सिंपली स्टार्ट कर देना है। और ये मैं आपको लेटेस्ट अपडेट में ही बता रहा हूँ। गेम में आने के बाद आप प्लेन में जैसे ही बैठ जाओगे तो आपको कैमरे को पीछे करके जैसे यहाँ पर जंप का बटन आया आपको सिंपली जंप कर देना है और पूरा पीछे चले जाना है जहां पर ब्लू जोन होता है और वहां से आपको डैमेज लेना है। इसके अंदर आपको करना क्या होता है कि लैंडिंग करने से पहले आपको सिंपली किल हो जाना है। और हाँ गाइस, आप जैसे ही थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपके पास पैराशूट का बटन आएगा, वहां पर क्लिक कर देना ताकि आप पूरा नीचे ना चले जाओ भाई। जमीन के ऊपर टच होने से पहले आपको पूरा किल हो जाना है। और यहाँ पर हमारी सिंपली वन एच पी हो गई और यहाँ पर हम किल हो गए। अब कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आपको गेम से बाहर आ जाना है और आपका एक अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा जिसका नाम है वो हिट मी। और गाइस ये अचीवमेंट मैं ऑलरेडी बहुत पहले कंप्लीट कर चुका हूँ, इसलिए मैं आपको ओल्ड वाली क्लिप दिखा रहा हूँ। तो इसे कंप्लीट करने पर आपको एक PREMIUM CRATE कूपन मिलेगा, साथ में ट्वेंटी अचीवमेंट पॉइंट भी मिल जाएंगे। सो क्या गाइस, अब बात करते हैं सेकंड सबसे ईजी अचीवमेंट की। इसे आप अकेले ही कंप्लीट कर लोगे, वो भी बहुत ईजी। करना क्या, आपको अनरैंक मोड लगाना है, इसके अंदर आपको सोलो सिलेक्ट करना है और लिविक लगा देना है। याद रखना सोलो ही सिलेक्ट करना। अब गाइस गेम स्टार्ट होने के बाद आपको ऐसी लोकेशन पर जाना है जहां पर ये वेंडिंग मशीन हो, जहां से आप गन वगैरह परचेस करते हैं। और एक चीज का ध्यान रखना, यहाँ पर कोई भी बंदा नहीं आना चाहिए वरना काफी ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है। अब लैंडिंग करने के बाद आपको वेंडिंग मशीन के पांच कॉइन्स की जरूरत है, तो यहाँ पर आपको सिंपली पांच कॉइन्स को पिकअप कर लेना है, जो कि यार लिविक मैप के अंदर तो बहुत ज़्यादा इजीली मिल जाते हैं। इसके बाद आपको वेंडिंग मशीन के पास जाना है और यहाँ से बाय कर लेना है सिंपली एक नेड को। और नेड भी आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच कॉइन्स में इजीली मिल जाता है। नेड बाय करने के बाद आपको सिंपली पिन खींचनी है और आपको किल हो जाना है, यानी कि नेट से अपने आप को ही किल कर लेना है। तो ऐसा करने से आपका एक मैच ये कंप्लीट हो जाएगा और आपको ऐसे ही टोटल 50 मैच कंप्लीट करने हैं। हाँ गाइज, आपने बिल्कुल सही सुना, जैसा कि मैंने आपको करके दिखाया ऐसे ही आपको टोटल 50 मैच कंप्लीट करने हैं। और गाइज ये जो अचीवमेंट है ना, मैं पहले ही कंप्लीट कर चुका हूँ। यहाँ पर मैं 50 बार अपने आप को नेट से उड़ा चुका हूँ। अब जैसे ही आप अपने आप को 50 बार नेट से उड़ा लो, उसके बाद आपको सिंपली लॉबी में आना है। लॉबी में आने के बाद आपका एक अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा जिसका नाम है reap what you sow. और गाइस इस अचीवमेंट को कंप्लीट करने से आपको एक CLASSIC CRATE कूपन मिलेगा ओल्ड वाला, जिसे आप दो बना सकते हो, और साथ में आपको 20 अचीवमेंट पॉइंट भी मिल जाएंगे। सो ओके गाइस, अब बात करते हैं थर्ड इजी hidden achievement के बारे में। इसके लिए आपको करना क्या है, अनरैंक लगाना, उसके बाद सोलो सिलेक्ट करके लिविक मैप को लगा लेना है। और यहाँ पर आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज करनी है, आपको सिंपली सेटिंग के अंदर जाना है।
सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर पिकअप का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना है और ऑटो पिकअप को डिसेबल कर देना है। ये आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। अब गाइस मैच स्टार्ट होने के बाद आपको ऐसी लोकेशन पे लैंड करना है जहाँ पर लूट बहुत ज़्यादा मिलती हो और कोई बंदा नहीं आना चाहिए यहाँ पर। अब गाइस यहाँ पर आपको करना क्या है, टोटल लेना ट्वेंटी अटैचमेंट को पिकअप करना है। अब जो स्कोप होते हैं ना टू एक्स थ्री एक्स ये सारे अटैचमेंट के अंदर ही आते हैं। तो ऐसे करके आपको 20 अटैचमेंट उठाने हैं और मैंने ऑटो पिकअप इसलिए ऑफ करवाया ताकि आप फालतू के आइटम ना उठा पाओ। और हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना, बैकपैक तो उठा लेना, बैकपैक की नीड पड़ेगी। तो गाइस जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, मैंने 20 से भी ज़्यादा अटैचमेंट को उठा लिया। स्कोप भी है यहाँ पर और शॉर्ट गन के भी अटैचमेंट उठा लिए हैं और एक्सटेंडेड मैग देखो बहुत सारे हैं भाई, एस एम जी के तो बहुत ज़्यादा उठाए हैं। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, डुप्लीकेट आइटम भी चलेंगे। जस्ट यहाँ पर टोटल है ना ट्वेंटी अटैचमेंट होने चाहिए आपके पास। तो मैंने तो यहाँ पर बीस से भी ज़्यादा अटैचमेंट एक ही बार में उठा लिए। अब आपको सिंपली क्या करना है, नेड करना है और अपने आप को किल करके सीधा लॉबी में चले जाना है। और हाँ, एक और चीज़ क्लियर कर दूँ, ऐसा सिर्फ आपको एक बार ही करना है, बार बार मैच लगाने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर ट्वेंटी अटैचमेंट उठाओ और अपने आप को किल करके बाहर जैसे ही जाओगे आपका एक अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा। और ये वाले hidden achievement का नाम है rubbish pikker. इसके बदले में आपको बिल्कुल फ्री में एक PREMIUM CRATE कूपन मिल जाएगा ओल्ड वाला, जिसे आप दो में कन्वर्ट कर सकते हो बाद में, और साथ में ट्वेंटी अचीवमेंट पॉइंट भी मिल जाएंगे। ओके गाइस, अब बात करते हैं फोर्थ hidden achievement की। तो इसमें आपको सिंपली एक टीममेट को बुलाना होगा, जैसे मैंने बुलाया। उसके बाद आपको अनरैंक में जाना है, उसके बाद डीओ सिलेक्ट करना है और यहाँ पर लिविक मैप को लगा लेना है। अब गेम स्टार्ट होने के बाद आपको अपने टीममेट को बोलना है कि मुझे फॉलो कर ले और साथ में ये भी बोल देना कि गेम को एग्जिट कर दे। जैसे कि आप मेरे टीममेट को देख सकते हो, इसने मुझे फॉलो करके गेम को सिंपली एग्जिट कर दिया। तो आपको भी ऐसा ही कराना है अपने टीममेट से। अब सिंपली आपको अपने प्लेन से जंप करना है और पीछे की साइड में जोन में जाकर आपको और आपके टीममेट को दोनों को किल हो जाना है। और गाइस जैसा मैंने आपको बताया एकदम डिट्टो ऐसे ही करना है, तभी आपका ये वाला अचीवमेंट कंप्लीट होगा। और गाइस ऐसे ही आपको टोटल 50 मैच कंप्लीट करने हैं, ये बात ध्यान रखना, 50 मैच खेलने हैं आपको ऐसा करके। जैसे कि देखो यहाँ पर पहला मैच हमारा कंप्लीट होने वाला है, इसके बाद आपको एक और लगाना है, ऐसा कर करके आपको टोटल 50 मैच खेलने हैं। अब जैसे ही आप 50 मैच कंप्लीट करने के बाद लॉबी में आओगे तो आपका एक अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा poor connection नाम से। अब ये वाली जो क्लिप मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मेरी नहीं है, बिकॉज मैंने अभी तक इस अचीवमेंट को कंप्लीट नहीं करा है। लेकिन अगर आप करोगे कंप्लीट तो आपको एक CLASSIC CRATE कूपन मिलेगा, साथ में ट्वेंटी अचीवमेंट पॉइंट यहाँ से भी मिल जाएंगे। सो ओके गाइस, अब बात करते हैं फिफ्थ hidden achievement के बारे में। तो इसके लिए आपको फिर से अपने एक टीममेट को बुलाना है, उसके बाद आपको फिर से अनरैंक के अंदर डिओ सिलेक्ट करके लिविक मैप को लगा लेना है। उसके बाद आपको एक ऐसी लोकेशन पर लैंड करना है जहां पर आपको गाड़ी इजीली मिल जाए। जैसे कि आप देखोगे सामने की तरफ एक यूएच पड़ी हुई है। उसके बाद आपको अपने टीममेट को बोलना है कि जल्दी से गन को लेकर आ जा, यानी कि कोई भी गन चलेगी, ए के एम बैरल, शॉटगन वगैरह कुछ भी उठाकर फटाफट से लेकर आना है। और याद रहे यहाँ पर कोई बंदा नहीं आना चाहिए वरना कंफ्यूजन हो जाएगी। इससे बचने के लिए आपको अगर कोई बंदा उतरा भी है ना, बचने के लिए आपको गाड़ी को थोड़ा साइड में कर लेना है। और बंदे के आने से पहले आपको क्या करना है, आपको अपने टीममेट को बोलना है जल्दी से इस गाड़ी को उड़ा दे।
और ऐसे में आपका टीममेट भी आपके क्लोज में होना चाहिए, यानी कि ये भी साथ में किल होना चाहिए। जैसा कि मैं आपको क्लिप में करके दिखा रहा हूँ, एग्जैक्ट ऐसा ही करना है बिल्कुल। अब गाइस जैसे आप दोनों किल हो जाओगे तो आपके सामने की ये मैसेज बोर्ड आएगा, यहाँ पर आपको अनलॉक पैकेज वाला ही बटन दबाना है, वरना आपकी टीममेट की मेरिट घट जाएगी और आप दोबारा नहीं खेल पाओगे फिर। तो यहाँ पर एक मैच कंप्लीट हो गया और ऐसे ही आपको टोटल है ना ट्वेंटी मैच कंप्लीट करने हैं, यानी कि आपको अपने टीममेट के हाथों से 20 बार किल होना है। और जैसे आप 20 मैच कंप्लीट करके लॉबी में आओगे आपका एक और अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा, इसका नाम है आरवी टीममेट। और इसमें आपको एक ओल्ड प्रीमियम क्रेट कूपन मिलेगा, साथ में इसमें भी ट्वेंटी अचीवमेंट पॉइंट मिलने वाले हैं। सो ओके गाइस, अब बात करते हैं सिक्स्थ अचीवमेंट की और इसको कंप्लीट करना थोड़ा सा हार्ड है। तो गाइस आपको अपने सारे टीममेट्स को बुला लेना है। उसके बाद आपको करना क्या है, रैंक या अनरैंक आप कुछ भी लगा सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको यहाँ पर स्क्वाड लगाना है, साथ में गाइस लिविक ही लगाना है फिर से। अब लैंड करने के बाद आपको करना क्या है, जितनी भी आपको हेल्थ किट मिले, मेड किट मिले, साथ में गाइस बैंडेजेस, एनर्जी ड्रिंक जो भी मिले ना, सब कुछ आपको उठाते रहना है, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में इकट्ठे करना है। और सेम टू सेम आपको टीममेट को भी करना है, आपको टीममेट को बोल देना भाई हेल्थ किट, बैंडेज वगैरह सब कुछ उठा ले और इकट्ठे कर ले। उसके बाद आपको करना क्या है, लिविक मैप के एंड जोन वाली जो लोकेशन है वहाँ पर जाना है और इसके अंदर चले जाना है सीधा।
और यहाँ
यहाँ पर आकर आपको अपनी हेल्थ को लूज करना है। ये बात ध्यान रखना, आपको नॉक नहीं होने चाहिए और ना ही फिनिश होने चाहिए। वैसे अगर आप नॉक हो भी गए तो आपका टीममेट आपके पास होना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर आपको अपने हेल्थ के 1800 पॉइंट डिक्रीज करने हैं, यानी कि आपको लगभग अठारह बार नॉक होने के बराबर हेल्थ को डिक्रीज करना है, जैसा कि मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। इसके देखो जैसे ही वन एच पी आपकी बचे ना, आपको सिंपली जोन से बाहर आना है और फिर से आपको मैट किट लगाना है, हेल्थ किट लगाना है, फिर से जोन में जाना है, फिर से आना है, फिर से जोन में जाना है और ठीक ऐसे ही आपको बीस से पच्चीस बार करना होगा। मतलब गाइस इस मैच के अंदर जितना हो सके आपको ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज लेना है, बस डैमेज लेना है, बार बार हेल्थ किट लगाना है, फिर डैमेज लेना है, फिर हेल्थ किट लगाना है। उसके बाद आपको सिंपली किल हो जाना है, या तो फाइट करके किल हो जाओ या फिर जानबूझ के किल हो जाओ। अब जैसे आप गेम से बाहर आओगे आपका एक और अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा will of steel नाम से। इसे कंप्लीट करने पर आपको क्लासिक क्रेट कूपन मिलेगा ओल्ड वाला, और साथ में 20 अचीवमेंट पॉइंट भी मिल जाएंगे। ओके गाइस, अब बात करते हैं seventh and last hidden achievement के बारे में। इसके बाद कोई भी hidden achievement अभी तक तो नहीं आया है। अब गाइस ये वाले अचीवमेंट को कंप्लीट करने के लिए आप कितने भी टीममेट के साथ खेल सकते हो, कोई भी मैप लगा सकते हो रैंडमली, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन गाइस मैं आपको जो रूल्स बताऊंगा वो आपको फॉलो करने हैं। तो करना क्या है, आपको अपने टीममेट को बोलना है कि जितने भी बंदे तुम्हें दिखे उनको नॉक करना, फिनिश मत करना, फिनिश मैं करूंगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे अपना टीममेट दो बंदों को नॉक करके चला गया और सिंपली हमने फिनिश कर दिया। टोटल मिला के आपको यह कहना चाहता हूँ कि आपके है ना किल काउंट नहीं होना चाहिए, यानी कि आपके एक भी किल नहीं होना चाहिए, जस्ट यहाँ पर डैमेज काउंट होते रहना चाहिए। अब जैसे कि आपका टीममेट हर जगह नॉक करेगा और आपको बस यहाँ पर डैमेज को इकट्ठा करते जाना है और ऐसे ऐसे करके आपको टोटल है ना दस से पंद्रह बंदों को फिनिश कर देना है। नहीं सॉरी गाइस, पंद्रह बंदे तो आपको कम से कम फिनिश करने ही पड़ेंगे तभी ये काउंट होगा।
जैसे कि यहाँ पर पांच बंदे तो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, अब इसके अलावा दस और करने हैं। और यार मोड भी ऐसा लगाना जिसके अंदर ज़्यादातर बॉट्स ही आते हो, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। अब जैसे यहाँ पर लास्ट वाला बंदा फिनिश करोगे आपका चिकन डिनर हो जाएगा, या फिर आप किल भी हो सकते हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन पंद्रह बंदों को डैमेज चले जाना चाहिए बस। उसके बाद आप जैसे गेम से बाहर आओगे आपका एक और अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा जिसका नाम है I am so unlucky. और मैं आपको पहले बता दूं ये सबसे हार्ड अचीवमेंट है। इस अचीवमेंट को अभी तक मैं भी कंप्लीट नहीं कर पाया हूं, because guys इसमें एग्जैक्ट बताया नहीं गया कि कितने बंदों को हिट करना है, कितना डैमेज देना है, कुछ भी नहीं। तो इसको कंप्लीट करने पर आपको एक प्रीमियम क्रेट कूपन मिलेगा ओल्ड वाला, और साथ में ट्वेंटी अचीवमेंट पॉइंट्स। सो बस गाइस ये थी आज की hidden achievement की वीडियो। जितने भी hidden achievement थे सारे के सारे मैंने आप सभी लोगों को बता दिए। फ्यूचर में और भी कोई हिडन अचीवमेंट्स आते हैं तो मैं आपको एक और वीडियो बनाकर बता दूंगा। फिलहाल के लिए आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यार बाय बाय फ्रेंड्स।